So hi guys, welcome back to our YouTube channel and welcome to my new video. आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं nifty 50 और bank Nifty के ऊपर कल के लिए हमारे क्या इंपॉर्टेंट लेवल्स रहेंगे, सपोर्ट और रेजिस्टेंस लेवल क्या रहेगा, आज क्या क्या हुआ है मार्केट में और आगे आने वाले सेशंस में और क्या क्या हो सकता है, इन सब के ऊपर आज हम लोग इस वीडियो में डिस्कशन करने वाले हैं। तो जो भी लोग इस वीडियो को फर्स्ट टाइम देख रहे हैं उन लोगों को मैं बताना चाहूँगी, मैं इस चैनल पे nifty 50 और bank Nifty के ऊपर वीडियो रेगुलरली अपलोड करती हूँ। समटाइम्स ट्रैवल के वीडियोस भी अपलोड करती हूँ और जब कभी भी टाइम मिलता है तब मैं एक एजुकेशन पर्पस पे या फिर किसी स्टॉक को लेके वीडियो अपलोड कर देती हूँ। तो आपने अगर इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ जल्दी से सब्सक्राइब कर लो और बेल नोटिफिकेशन को प्रेस कर दो ताकि आगे आने वाले वीडियोस की जानकारी आपको सही से आती जाए। और एक इंपॉर्टेंट बात, जिन्होंने अभी तक चैनल मेंबरशिप ज्वाइन नहीं की है तो जल्दी से चैनल मेंबरशिप ज्वाइन कर लो। चैनल मेंबरशिप ज्वाइन करने के बाद आपको जो है वो बहुत सारे बेनिफिट्स मिलते हैं, आपको एक्स्ट्रा वीडियोस मिलते हैं, आपको इंपॉर्टेंट डे ट्रेडिंग के लिए कॉल्स मिलते हैं nifty bank Nifty के अंदर, और आपको कम्युनिटी में स्टॉक रिकमेंडेशंस भी मिलते हैं। जैसे मैंने आज सुबह ही और कल सुबह भी कुछ स्टॉक्स आपको रिकमेंड किए हुए थे, तो ये सारे जो बेनिफिट्स है ये आपको सिर्फ और सिर्फ चैनल मेंबरशिप में मिल सकते हैं। तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने लिंक आपको प्रोवाइड कर दी है, वही अगर आप देखोगे तो सब्सक्राइब बटन के बाजू में आपको एक और आइकॉन दिखेगा ज्वाइन बटन करके, तो वहां से भी आप चैनल मेंबरशिप ज्वाइन कर सकते हो। तो जल्दी से चैनल मेंबरशिप ज्वाइन कर लो। और एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट न्यूज़ है कि अपस्टॉक्स जो है वो मेरे सब्सक्राइबर्स के लिए बहुत ही बढ़िया ऑफर लेके आया है। न्यू ईयर की ऑफर है ये, जहाँ पे आपको एक free trading and Demat account मिल रहा है और आपको फ्री इक्विटी डिलीवरी ट्रेड्स मिल रहे हैं, अनलिमिटेड ब्रोकरेज क्रेडिट मिल रहा है फॉर थर्टी डेज के लिए, और आपको जो है एक zero balance IndusInd bank saving account भी इसके साथ साथ मिल रहा है। तो ये सारे बेनिफिट्स आपको मिलते हैं और साथ ही साथ आपको दो हज़ार के पार्टनर बेनिफिट्स भी मिलते हैं। तो जल्दी से इस ऑफर का लाभ लीजिएगा। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने लिंक आपको प्रोवाइड कर दी है, उस लिंक के थ्रू आप थ्रू आप जो है वो अपना फ्री अकाउंट ओपन कर लीजिएगा। तो अभी हम लोग चलते हैं हमारे एनालिसिस की तरफ। तो अभी मेरे सामने Nifty का one day candle stick pattern chart है और Nifty की क्लोजिंग आई है 14,199 के पास। तो देखिए कल की ही बात है, मैंने कल ही आपसे कहा था Nifty हमें यहाँ से 14,200 250 के तरफ बढ़ता हुआ दिखाई दे सकता है, क्योंकि कल Nifty ने 14,000 के ऊपर एक क्लोजिंग दी।
और यहाँ से 14,000 का लेवल जो था वो अच्छे से होल्ड रखा था। तो मैंने कल ही बात की कि यहाँ से आप जो अपना Target है 200 250 के तरफ रख सकते हो। तो आज 200 का Target तो अचीव हो गया है। तो अभी देखिए, अभी Nifty ने थोड़ा सा नीचे क्लोजिंग दी है 14,200 के। तो अगर Nifty जो है 14,200 के ऊपर स्टेबल हो जाता है तो डेफिनेटली यहाँ से हमारा नेक्स्ट जो Target रहेगा वो रहेगा 14,350 का लेवल, अगर Nifty क्लोजिंग बेसिस के ऊपर 14,200 को पार कर लेता है तो। So one more positive session and, uh, Nifty managed to close a day on a fresh highs at 14,200 with gains of half a percent and, uh, form a bullish candle on the daily chart. So now Nifty has shifted its base to 14,100 zone and, uh, overall base is still at 14,000 mark, holding above this level. So यहाँ पे आप जो है वो कंटिन्यू रखना अपना बाय ऑन डिप वाला स्ट्रेटेजी। कल भी मैंने आपसे बात की थी कि अगर आपको 14,050, 80 के पास Nifty मिलता है तो आपको ज़रूर जाना चाहिए, यहाँ पे बाइंग के लिए जाना चाहिए, क्योंकि अपसाइड के लिए आपका Target 14,200, 250 का रहेगा। तो आज कुछ ऐसा ही देखने को मिला हमें। तो ये हमारा जो अप्रोच है, जो बाय ऑन डिप स्ट्रेटेजी मैंने आपको बताई है, वो आपको कंटिन्यू रखनी है आगे के सेशंस में भी, जब तक Nifty 13,950 और 14,000 का सपोर्ट होल्ड रख रहा है तब तक। तो अगर Nifty कमिंग सेशन में 14,200 के ऊपर रहता है, अगर इंट्राडे में भी आप देख रहे हो कि 14,200 के ऊपर Nifty सस्टेन कर रहा है और यहाँ से फिर हम लोग बाद में Nifty को 14,350 एंड 400 के पास बढ़ते हुए फिर देख सकते हैं। और अगर क्लोजिंग बेसिस के ऊपर इसके ऊपर ही क्लोजिंग मिल जाती है तो और भी ज़्यादा बढ़िया रहेगा। यहाँ से अपसाइड के लिए डेफिनेटली कंफर्म कह सकते हैं 14,350 का लेवल तो हम लोग Nifty के अंदर फिर देख सकते हैं। सो, यहाँ पे आज की अगर बात करें तो 14,200 के पास रेजिस्टेंस फेस हुआ है, ये भी हमें ध्यान में रखना है। 215 का हाई किया था तो 14,200 के पास Nifty के लिए एक रेजिस्टेंस है। तो आपको जिन लोगों ने डाउन साइड के लिए जो बाय ऑन स्ट्रेटेजी, बाय ऑन डिप्स की स्ट्रेटेजी अपनाई थी, वो अपना स्टॉप लॉस जो है वो स्ट्रिक्ट रखिएगा। और अपसाइड के लिए जो आपका Target आपने फिक्स किया हुआ है, अगर 14,200 का किया हुआ है तो वहीं पे एग्जिट करना है। अगर आप ज़्यादा के लिए जाओगे तो मार्केट रिवर्स भी ले सकता है। तो यहाँ पे अभी जिन्होंने भी इसके पहले जो डाउन, डाउन साइड के लिए अपनी स्ट्रेटेजी ली थी बाय ऑन डिप्स की, वो अपना प्रॉफिट यहाँ पे बुक कर ले। और अपसाइड के लिए तभी जाइएगा 14,200 के ऊपर मार्केट सस्टेन करता है तो।
तो ही अपसाइड के टारगेट्स के लिए आपको जाना है। तो यहाँ से हम लोग Nifty की Option Chain देख लेते हैं एक बार। तो अभी मेरे सामने Nifty की सेवेंथ जनवरी की Option Chain है और Nifty की क्लोजिंग आई है 14,199 के पास। तो कॉल साइड में अगर हम लोग देखें सबसे ज़्यादा ओपन इंटरेस्ट कहाँ पे बना हुआ है, तो कॉल साइड में हाईएस्ट ओपन इंटरेस्ट बना हुआ है 47 लैक्स का, जो कि है 14,500 के लेवल के ऊपर। और अगर देखें सबसे ज़्यादा राइटिंग भी हमें इसी लेवल के ऊपर दिखाई दे रही है। और इसके बाद में अगर देखें तो इसके बाद में सेकेंड हाईएस्ट ओपन इंटरेस्ट और राइटिंग हुई है 14,300 के ऊपर। तो अभी देखिए जैसे मैंने अभी आपसे कहा कि Nifty ने 14,200 के पास तो क्लोजिंग दी है, लेकिन अगर इसके ऊपर स्टेबल हो जाता है तो नेक्स्ट हमारा Target 14,350, 400 के जोन में रहेगा। तो यहाँ पे भी हमें सबसे ज़्यादा जो है वो कॉन्ट्रैक्ट्स की एडिंग यहाँ पे और 14,500 की तरफ दिखाई दे रही है, यानी कि अपसाइड के लिए जो है वो कॉन्ट्रैक्ट्स की एडिंग दिखाई दे रही है। तो यहाँ से लोग जो है वो बुलिश चल रहे हैं मार्केट के अंदर। तो आप लोग 14,300 का मिनिमम Target रख के चलिएगा। यहाँ से अगर Nifty 14,200 का लेवल पार करता है तो इंट्राडे में हम लोग Nifty को इसकी तरफ बढ़ते हुए देख सकते हैं। और अपसाइड के लिए फिर रेजिस्टेंस जोन रहेगा 14,300 और 500 का लेवल। डाउन साइड की बात करें तो देखिए पुट साइड में सबसे ज़्यादा ओपन इंटरेस्ट कहाँ पे बना हुआ है, तो हाईएस्ट ओपन इंटरेस्ट जो बना हुआ दिखाई दे रहा है वो है 38 लैक्स का और उसके बाद में 36 लैक्स का, जो कि है 14,000 और 14,100 के ऊपर। सबसे ज़्यादा पुट साइड में कॉन्ट्रैक्ट्स की एडिंग भी हुई है 14,100 के ऊपर। तो यहाँ पे Nifty ने जो है वो अपना बेस, अपना सपोर्ट जो है वो अपसाइड के लिए शिफ्ट कर दिया है। तो यानी कि अपसाइड के लेवल्स जो है वो Nifty के अंदर पॉसिबल है, क्योंकि सपोर्ट जो पहले 14,000, 13,950 का इंपॉर्टेंट था, अभी जो है वो बेस 14,100 को रखा हुआ है, यानी कि Nifty 14,100 के सपोर्ट को रिस्पेक्ट कर रहा है। और अगर बात करें तो डाउन साइड के लिए अभी भी 13,950, 14,000 का लेवल क्रूशियल लेवल रहेगा। जब तक मार्केट इसके ऊपर चल रहा है गिरावट के ज़्यादा चांसेस नहीं है। अगर यहाँ से गिरता भी है तो भी 14,100 तक Nifty गिर सकता है। इसके नीचे जाना थोड़ा मुश्किल है, अगर जाता है तो 13,950 और 900 तक जाएगा और उसके नीचे अगर जाता है तो बहुत ज़्यादा गिरावट हो सकती है Nifty के अंदर। सो Nifty के लिए इंपॉर्टेंट सपोर्ट और रेजिस्टेंस के लेवल्स मैंने Option Chain डेटा के ऊपर से आपको बता दिए हैं। तो अभी चलिए चलते हैं चार्ट के ऊपर nifty 50 के। तो अभी मेरे सामने Nifty का one day candle stick pattern chart है। आज की बात करें तो आज Nifty ने ओपनिंग की थी 14,075 के पास, इंट्राडे हाई किया था 14,215 के पास, इंट्राडे लो किया था 14,048 के पास और अभी फिलहाल क्लोजिंग दी है 14,190 नाइन के पास। तो यहाँ पे अगर हम लोग देखें तो आज Nifty ने 14,050 के सपोर्ट को रिस्पेक्ट किया, उसके नीचे नहीं गया और यहाँ पे इंट्राडे में भी हमें इसके ऊपर ही रहता हुआ दिखाई दिया। तो ये एक पॉजिटिव साइन रहेगा, यहाँ से स्ट्रेंथ हमें आती हुई मार्केट के अंदर दिखाई दे सकती है। नेक्स्ट सेशन की बात करें तो देखिए नेक्स्ट सेशन के लिए इंपॉर्टेंट सपोर्ट रहेगा फर्स्ट 14,150 का लेवल। अगर Nifty इस लेवल को ब्रेक करता है तो यहाँ से एक सेलिंग प्रेशर आता हुआ दिखेगा जो Nifty को 14,050 और 80 की तरफ लेके जाएगा। अगर ये सपोर्ट भी Nifty होल्ड नहीं करता है तो यहाँ से डाउन साइड के लिए 13,960 का इंपॉर्टेंट सपोर्ट रहेगा। अपसाइड की बात करें तो देखिए अपसाइड के लिए फर्स्ट रेजिस्टेंस रहेगा यहाँ से 14,210 का लेवल। अगर ये लेवल सक्सेसफुली पार होता है और Nifty इसके ऊपर 30 से 40 मिनट तक स्टेबल होता है तो यहाँ से इंट्राडे में ही हम लोग Nifty को 14,250 और 14,280 के तरफ बढ़ते हुए देख सकते हैं। अगर क्लोजिंग बेसिस के ऊपर 210 के ऊपर हमें क्लोजिंग मिलती है तो यहाँ से Nifty हमें 14,350 के ऊपर जाते हुए आगे आने वाले एक से दो सेशन में दिखाई दे सकता है। सो ये Nifty के लिए इंपॉर्टेंट सपोर्ट और रेजिस्टेंस के लेवल्स हैं जो आपको आपके चार्ट के ऊपर जरूर मार्क करने हैं ताकि आपको ट्रेडिंग के वक्त हेल्पफुल हो सके। और कुछ भी डाउट रहेगा तो आप मुझे पूछ सकते हो, मैं आपको आंसर कर दूंगी। और एवरीडे लाइव मार्केट में मैं सपोर्ट और रेजिस्टेंस के लेवल्स जो है वो Telegram channel के ऊपर अपडेट कर देती हूँ। तो अगर आपने मुझे अभी तक वहाँ पे फॉलो नहीं किया है तो जल्दी से फॉलो कर लो। नीचे डिस्क्रिप्शन बैक, अ, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने आपको लिंक जो है वो मेंशन की हुई है। तो अभी हम लोग बात करते हैं bank Nifty के ऊपर। तो अभी मेरे सामने nifty bank की Option Chain है और nifty bank की क्लोजिंग आई है 31,722 के पास। तो फाइनली nifty bank ने 31,500 के ऊपर हमें क्लोजिंग दी है। तो यहाँ से हम लोग nifty bank को अपने ऑल टाइम हाइस की तरफ बढ़ते हुए देख सकते हैं, लेकिन अभी भी 31,500 का लेवल अगर टूटता है तो फिर से गिरावट कंटिन्यू होगी और फिर से कंसोलिडेशन देखने को मिलेगा। तो nifty bank को इंपॉर्टेंट रहेगा कि इसके ऊपर ही रहे। तो डेफिनेटली हम लोग 32,000 और 32,300 तक nifty bank को बढ़ते हुए फिर देख सकते हैं। तो कॉल साइड में अगर देखें हाईएस्ट ओपन इंटरेस्ट कहाँ पे बना हुआ है तो 10 लाख का हाईएस्ट ओपन इंटरेस्ट बना हुआ है 32,000 के लेवल के ऊपर। कॉल साइड में सबसे ज़्यादा राइटिंग हुई है 3,10,000 की, जो कि हुई है 32,000 के ऊपर। तो जैसे मैंने पिछले दो वीडियोस में आपसे कहा था, ज़्यादा Option Chain डीपली जाने की ज़रूरत नहीं है। अगर 31,500 क्लियर होता है तो यहाँ से नेक्स्ट रेजिस्टेंस हमारा 32,000 का लेवल रहेगा और फिर यहाँ से ऑल टाइम हाइज यानी कि 32,300 400 के पास nifty bank के लिए एक रेजिस्टेंस है। तो यहाँ से nifty bank के लिए ये दो रेजिस्टेंस के लेवल्स रहेंगे अपसाइड के लिए। डाउन साइड की बात करें तो देखिए पुट साइड में।
सबसे ज़्यादा ओपन इंटरेस्ट कहाँ पे बना हुआ है? तो nine lakh eighty eight thousand का और उसके बाद में nine lakh sixty four thousand का हाईएस्ट ओपन इंटरेस्ट बना हुआ है थर्टी वन थाउज़ेंड और थर्टी थाउज़ेंड के लेवल के ऊपर। सबसे ज़्यादा पुट साइड में कॉन्ट्रैक्ट्स की एडिंग कहाँ पे हुई है तो चार लाख की एडिंग हुई है thirty one thousand five hundred के ऊपर। तो nifty bank के लिए इंपॉर्टेंट सपोर्ट है first thirty one thousand five hundred का लेवल। अगर क्लोजिंग बेसिस के ऊपर ये लेवल फिर से ब्रेक होता है तो यहाँ से फिर से थर्टी वन थाउज़ेंड और थर्टी थाउज़ेंड फाइव हंड्रेड तक nifty bank गिरता हुआ दिखाई देगा। अभी भी अगर nifty bank गिरता है तो ज़्यादा गिर, गिरेगा नहीं मेरे ख्याल से, क्योंकि थर्टी थाउज़ेंड का इम्पोर्टेंट और क्रूशियल लेवल रहेगा सपोर्ट का, और जब तक इसके ऊपर nifty bank चल रहा है ज़्यादा गिरावट nifty bank के अंदर हमें नहीं देखने को मिल सकती। अगर इसके नीचे जाता है क्लोजिंग बेसिस के ऊपर तो बहुत ज़्यादा गिरावट कंटिन्यू हो सकती है। तो यहाँ पे थर्टी वन थाउज़ेंड फाइव हंड्रेड का सपोर्ट लेके चलिएगा। इसके ऊपर इंट्राडे में भी रहता है तो यहाँ से डेफिनेटली हम लोग थर्टी टू थाउज़ेंड तक nifty bank को बढ़ते हुए देख सकते हैं। सो, अभी nifty bank के लिए ऑप्शन चेन डेटा तो हमने देख लिया, तो चलिए चलते हैं चार्ट के ऊपर nifty bank के। सो, अभी मेरे सामने nifty bank का one day candlestick pattern chart है और फाइनली nifty bank ने हमें इस कंसोलिडेशन का अपसाइड के लिए ब्रेकआउट दे दिया है और यहाँ पे हमें क्लोजिंग मिल गई है। कल ही बात की थी इसके ऊपर nifty bank को क्लोजिंग बेसिस के ऊपर जाना चाहिए और आज ही nifty bank ने हमें इसके ऊपर क्लोजिंग दी है। तो यहाँ से nifty bank के लिए अभी अपसाइड के लिए जो रेजिस्टेंस है वो है थर्टी टू थाउज़ेंड और थर्टी टू थाउज़ेंड फोर हंड्रेड का लेवल। तो यहाँ पे nifty bank के लिए सपोर्ट और रेजिस्टेंस के लेवल्स क्या रहेंगे ये अभी हम लोग देख लेते हैं। यहाँ से जो फर्स्ट इंपॉर्टेंट सपोर्ट रहेगा वो रहेगा थर्टी वन थाउज़ेंड सिक्स फिफ्टी का लेवल। अगर ये लेवल ब्रेक होता है तो नेक्स्ट इंपॉर्टेंट सपोर्ट रहेगा थर्टी वन थाउज़ेंड थ्री फिफ्टी का लेवल, और अगर ये लेवल भी nifty bank होल्ड नहीं रखता है तो नेक्स्ट इंपॉर्टेंट सपोर्ट रहेगा थर्टी वन थाउज़ेंड फिफ्टी का लेवल। सो ये डाउन साइड के लिए इंपॉर्टेंट सपोर्ट के लेवल्स हैं। अपसाइड की बात करें तो अपसाइड के लिए फर्स्ट रेजिस्टेंस रहेगा थर्टी वन थाउज़ेंड एट फिफ्टी का लेवल और इसके बाद में थर्टी टू थाउज़ेंड फिफ्टी का लेवल। ये nifty bank के लिए सपोर्ट और रेजिस्टेंस के लेवल्स रहेंगे जो आपको आपके चार्ट के ऊपर मार्क करने हैं ताकि आपको ट्रेडिंग के वक्त हेल्पफुल हो सके। सो, अभी आज के लिए इस वीडियो के लिए बस इतना ही था। अगर वीडियो अच्छा लगा होगा तो एक लाइक जरूर कर देना। वीडियो अगर बहुत ज़्यादा अच्छा लगा है तो शेयर कर देना अपने फ्रेंड्स फैमिली के साथ, जिनको भी ये वीडियो यूजफुल है उन सबके साथ इस वीडियो को ज़रूर शेयर करना और उन सबको कहना इस चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए। So thank you very much for watching this video. मैं मिलूंगी आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye, take care and trade carefully.